देखिए विनीता, तीन चीज़ें हैं। हम डेमोक्रेटिक सेटअप में हैं और जिस मुल्क में हम हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी है और कॉन्स्टिट्यूशन ने कोर्ट का, जुडिशरी का, मतलब जिसे हम कहते हैं जुडिशरी का, एग्जीक्यूटिव का और जो लेजिस्लेचर है उसका, तीनों का जो रोल्स हैं और उनकी ड्यूटीज डिफाइन कर रखे हैं। अब दिक्कत ये आ रही है कि एक हमने पूरा दौर देखा जो जुडिशियल एक्टिविज्म का था, लेकिन अब ये लग रहा है कि जुडिशरी को जो एग्जीक्यूटिव है या जो लेजिस्लेचर है, दोनों मिलकर उसे अंडरमाइन करने की कोशिश कर रहे हैं। और पिछले कुछ दिनों में या जो महीने हैं या पिछले कुछ साल हैं, उनमें दो चीज़ें, पार्लियामेंट्री जो सेटअप है उसका और जो हमारा जो जुडिशियल सेटअप, उसकी जो अथॉरिटी है और उसकी जो एक डिग्निटी, उसके साथ में खिलवाड़ की बड़ी ज़्यादा कोशिशें, हम उसे पॉलिटिकली, हो सकता है कि कुछ लोग उसे बुरा लगे उन लोगों को कि भाई ये क्या बात कही जा रही है, लेकिन हम देख ही रहे हैं कि जो सुप्रीमेसी ऑफ the parliament और जो एक कैबिनेट का, मतलब हर एक इंस्टीट्यूशन जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल सेटअप में होना चाहिए, उसकी डिग्निटी, उसकी जो वे ऑफ वर्किंग या उसके लिए जो रोल डिफाइंड, उन्हें अंडरमाइन करके कुछ लोग या जो मतलब जिनके हाथ में पावर आ गई है, जो लोग उसे उन्होंने मान लिया कि हमें अगर मैंडेट मिल गया तो हमारे पास उस सब चीज़ों के लिए राइट एक मिल गया हमें, तो उन लोगों ने कम से कम इंस्टीट्यूशंस को अंडरमाइन किया। और इसका नुकसान असल में क्या है कि अभी आपको नहीं दिख रहा है। नुकसान ये होता है कि जब तक इंस्टीट्यूशंस में, डेमोक्रेसी में एक चीज़ ये बड़ी, सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि लोगों का सिस्टम में, लोगों का प्रोसीजर्स में जब तक यकीन रहता है वहाँ पर शांति भी रहती है और लोग सुकून से रहते भी हैं। कम से कम उन्हें यकीन रहता है कि चलिए कोई एक विंग अगर हमारे साथ नाइंसाफ़ी करेगा या system of check and balances है, या हमें ऐसा लगता है कि अगर पॉलिटिकली कोई सिस्टम जो है वो अगर हमारे काबू से बाहर हो रहा है तो जुडिशरी उसे संभाल लेगी, या जुडिशरी अगर ओवर एक्टिव है या ऐसा लग रहा है कि जुडिशरी से अगर उम्मीद आपको लग रहा है कि वहाँ थोड़ा सा चीज़ें गड़बड़ाने लगी हैं, तो पार्लियामेंट का चेक है उसके ऊपर, फिर हमारे पास पूरा सिस्टम है। लेकिन मसला ये हो रहा है कि यहाँ पूरा सिस्टम या तो गड़बड़ा गया है या पूरे सिस्टम को इतना अंडरमाइन कर दिया गया है, जो इंस्टीट्यूशंस है या जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं उनकी ड्यूटीज़, उनके राइट्स, उनके जो डिफाइंड रोल्स हैं, उनके साथ में इतना ज़्यादा खिलवाड़ अगर इंस्टीट्यूशन में बैठे लोग करें या सरकारें करने लगेंगी तो फिर लोगों का उन पर यकीन खत्म होगा। यकीन खत्म होगा तो आपको क्या लगता है कि एनार्की आएगी? जाहिर सी बात है, एनार्की जो आती है वो सिस्टम से फेलियर से आती है। और अब जो ये गड़बड़ होती है, आप उसे रिलीजियस नज़रिए से मत देखिए या उसे लीगल पॉइंट ऑफ व्यू उसका अलग हो सकता है, लेकिन मसला ये है कि उसके जो सोशल जो इम्प्लीकेशन है, सबसे बुरा ये है कि लोगों का अगर सिस्टम में यकीन खत्म हो जाएगा या लोग त्वरित न्याय की बातें करने लगेंगे तो मतलब फिर आपको जो है कोर्ट वोर्ट का फिर मतलब ही खत्म हो गया ना। फिर ना कोर्ट का मतलब है, ना फिर पार्लियामेंट के सिस्टम का मतलब है, ना कैबिनेट का कोई रोल है। एक आदमी ने कोई ऑर्डर डिफाइन कर दिया और उसमें जाके ले चढ़ा।
और इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, अभी आपने शायद कल या परसों खबर पढ़ी हो, आजमगढ़ में, आजमगढ़ का वो रानी की सराय एक थाना क्षेत्र है, वहां पर कुछ लोग बुलडोजर लेके, मतलब जो जिनका ना किसी सरकार से मतलब है या ना किसी बॉडी से मतलब है, वो खुद अपने अपने निजी झगड़े में बुलडोजर लेके गए और एक बेचारा कोई मौर्य उसका नाम मैं मिस कर गया, उसके मौर्य के घर को उन्होंने बुलडोज कर दिया पूरा और उसके घर का सामान वामान उठाया भर के और ले गए। तो जब लोगों ने अब तक तो हम ये मान रहे थे कि सरकारें ये काम कर रही है और लोगों के हाथ में बुलडोजर आ गया, जेसीबी मशीनों की कमी तो है नहीं मुल्क में, तो मालूम हुआ कल को मुझे किसी का घर गिराना है तो मैं जेसीबी लेके चला जाऊं, मेरी पड़ोसी से लड़ाई हो गई तो मैं उसके घर के दरवाजे पे जेसीबी लेके खड़ा हो जाऊं। अभी तक भाई दबंगई वाला तो यही चल रहा था ना अभी तक। अभी हम ये मान रहे थे कि पुलिस, हम ये मान रहे थे पुलिस है, एक सिस्टम है, एक कोर्ट्स हैं या सरकारें हैं, तो वो चीज़ें जो हैं वो गैर कानूनी चीज़ें नहीं होने देंगी या कानून का एक शासन रहेगा।
बिल्कुल।
लेकिन जब सरकारें या संस्थाएं अगर कानून तोड़ने पर आ जाएं तो फिर आम आदमी कानून का पालन क्यों करेगा? आप डरा के धमका के ज़्यादा दिन तो रख नहीं सकते। अभी तक तो लोगों को ये था कि भाई चलो सरकार बदल जाएगी, सरकारें नहीं बदलेंगी तो ऐसा हो जाएगा, या नहीं होगा कोर्ट चले जाएंगे। अगर कोर्ट भी काम करना बंद कर दें या पुलिसिंग जो है, जो उनके पास एक एनॉर्मस पावर एग्जीक्यूटिव के हाथ में दे दी जाए, तो आज आप यकीन मानिए जो पॉलिटिशियंस आज एग्जीक्यूटिव के हाथ में एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर्स दे रहे हैं, कल ही उसके भुक्तभोगी बनेंगे। ऐसा नहीं है लॉर्ड के दरवाजे पे उन्हीं के आता है जो पावर देता है। तो ये सब होना है। जी नहीं विनीता, प्रोसीजर का झगड़ा ये है, ये कह रहे हैं कि सारा इलीगल एनक्रोचमेंट तोड़ा गया। हमें तो झा साहब की जो दुकान टूटी है, गुप्ता जी की दुकान है, वो अपनी रसीद दिखा रहे हैं, एमसीडी का अलॉटमेंट दिखा रहे हैं, लीगल डॉक्यूमेंट्स दिखा रहे हैं, लेकिन उनकी दुकान तोड़ दी गई। क्योंकि मसला ये है कि जब अधिकारियों के साथ परेशानी यही आती है कि अधिकारी गुमराह भी करता है राजनीतिक नेतृत्व को, जब कम पढ़ा लिखा राजनीतिक नेतृत्व हो या जो पॉलिटिकल लीडर है वो पढ़ा लिखा ना हो या उसे कानून की जानकारी ना हो, तो जो ऑफिशियल लॉबी है वो हमेशा इसी तरह मिसयूज करती है। रिजवान साहब कह रहे थे बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि ये जो जिस तरीके से रिजवान साहब को टारगेट कर रहे हैं, मज़े की बात यह है कि रिजवान साहब की कम्युनिटी के सामने खड़े होकर ये कहते हैं कि आप हमारे वोटर हैं, हम तो शियों के साथ हैं, शिया हमारे वोटर हैं। और जब ये तोड़ने फोड़ने पर आते हैं तो उस टाइम में फिर ये मुसलमान हिंदू से आगे सोच नहीं पाते, इनकी परेशानी। इन्होंने कहा पंडितों के लिए, पंडितों के लिए हर आदमी चला, पंडितों का हमें दुख है, पंडितों गलत है। इनकी सरकार में ये आडवाणी जी उसी सरकार में मंत्री बने, मतलब समर्थन देते रहे। बीजेपी के एक आदमी ने ना तो जगमोहन के खिलाफ कभी वर्ड बोला, ना कभी ये कहा कि क्यों उन्हें वहां से भगाया जा रहा है। एक आदमी वीपी सिंह की सरकार से समर्थन वापस लेते ना, या जाके महबूबा मुफ्ती के साथ जाके सरकार नहीं बनाते ये लोग, या कभी ये बोले जम्मू के कभी नरसंहार पे कभी नहीं बोलेंगे ये। मसला ये है कि जहां वोट की राजनीति हो और जहां वोट का इशू हो, वहां रिलीजियस सेंटिमेंट्स को उभारना, और उसमें चाहे गलत हो जाए, गलत सही नहीं देखा जाएगा। गुप्ता जी की दुकान गलत टूटी है, उसे कोई नहीं कह रहा बेचारे को। मैं जहांगीरपुरी गया हूँ, या बेचारे वो दूसरे जो झा साहब हैं उनके पास बाकायदा अलॉटमेंट लेटर है, गुमटी है, और आपने तोड़ दिया। क्यों तोड़ दिया? क्योंकि जिस लीडर ने डिसीजन लिया वो पढ़ा लिखा नहीं, और जेसीबी जो बैठा है वो उससे ज्यादा जाहिल है, वो पढ़ा लिखा नहीं है। काबिल होता, पढ़ा लिखा होता तो उसकी समझ में आता कि सुप्रीम कोर्ट क्या कह रहा है या उसमें कंटेम्प्ट का केस हो।
वो तो उंगली के इशारे पे काम करता है जेसीबी पे बैठने वाला तो।
पर जैसे ही बैठा आदमी तो एम्प्लॉई है, उसे क्या पता बेचारे को, मजदूर है, वो दिहाड़ी मजदूर था।
बिल्कुल।
लेकिन जिन साहब ने जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो जाहिल है, और अधिकारी जो है उसे मिसयूज करके उन्होंने तोड़वा दिया। और वहाँ लोकल लोगों से बात कीजिए, लोकल लोग कह रहे हैं हम यहाँ भाईचारे से रहते चले आ रहे हैं, या अब हम कैसे मुंह दिखाएंगे, कैसे हम लोग साथ रहेंगे, ये सब चीजें फर्क नहीं पड़ता इन्हें। इन्हें फर्क क्यों नहीं पड़ेगा? क्योंकि ताजा कॉलोनी या जहाँ एक दोनों कम्युनिटीज एक साथ रहती हैं वो तो इन्हें बर्दाश्त होना नहीं है। इन्हें हिंदू का मोहल्ला अलग चाहिए, मुसलमान का मोहल्ला अलग चाहिए, हिंदू में ब्राह्मण का मोहल्ला अलग चाहिए, दलित का अलग चाहिए, वाल्मीकि के साथ में अछूत अछूत चाहिए, उसके साथ में रोटी खाने को तैयार नहीं है, ओबीसी इसके साथ सिर्फ वोट के अलावा कोई रिश्तेदारी नहीं होती। वोट आ जाए भी, आप कल इलेक्शन करा लीजिए, कल इन्हें शिया इनके रिश्तेदार हो जाएंगे, कल दलित इनके भाई हो जाएंगे, वाल्मीकि इनके भैया हो जाएंगे, कश्मीर में महबूबा मुफ्ती इनके रिश्तेदार हो जाएंगे, उनके साथ सरकार बना लेंगे। और इवन जिन्ना के साथ में जब हिंदू महासभा ने कई इशूज हैं इनका, अगर हिस्टोरिकल इन चीजों में तुष्टिकरण हो रहा है, तुष्टिकरण वाले मामलों में जाएंगे तो हिस्ट्री बहुत खराब है। जिन्ना के साथ में सरकार बना लेंगे, वो पाकिस्तान का रेजोल्यूशन पास हो जाएगा, समर्थन वापस नहीं लेंगे क्योंकि सरकार चल रही है। सरकार चली जाएगी तब लड़ाई शुरू होगी कि आपके साथ हमारा जो है, क्योंकि अब तो सरकार नहीं है तो आपके साथ जो है पॉलिटिकल कंफ्लिक्ट हो जाए। जगमोहन अगर इंदिरा गांधी की सरकार में तोड़फोड़ करेंगे तो उनका विरोध हो सकता है, लेकिन जगमोहन को मंत्री बनाया जा सकता है इसलिए कि वो आपका पॉलिटिकल एजेंडा इम्पोज कर रहे हैं। या मतलब ये सब चीजें नहीं चलेंगी। मसला ये है कि जब आप कोर्ट को या इंस्टीट्यूशंस को बैठे हुए लोग, जो सत्ता में बैठे लोग हैं या जो जिम्मेदार लोग हैं, वही अगर अब संसद की गरिमा का अगर आप अनुपालन नहीं करेंगे या सुप्रीम कोर्ट की आज आप वैल्यू गिरा दीजिए, कल लोग नहीं मानेंगे। जब तक लोगों का विश्वास है जब तक ठीक है, नहीं मानेंगे तो फिर वो आप कहिएगा। अभी एनक्रोचमेंट की बात मैं कर रहा हूँ, मैं चैलेंज कर रहा हूँ, दिल्ली में डीडीए की कोई सी कॉलोनी में, मैं कल आप आरटीआई डाल के पूछ लीजिए, किसी एक फ्लैट में अगर मॉडिफिकेशन ना हुआ हुआ हो, किसी ने बालकनी बढ़ा रखी है, कोई पार्क को कब्जा बैठा हुआ है, कल से ये शुरू हो जाएगा। कल मैं 100 आदमियों का लिस्ट लेकर मैं चला जाऊंगा कि साहब इस पर आप ड्राइव चला दीजिए, और मैं कल सुप्रीम कोर्ट में जाके घर तोड़वा दूंगा फिर उठा के।
और नहीं होगा तो मैं तोड़ दूंगा, स्टे ले आऊंगा। अगर ये सब चीजें होती हैं तो जब आप कोर्ट को या लूपहोल्स तलाश लेते हैं कानून में, और जब आप एनआरकी फैलाते हैं तो एनआरकी हर तरफ से फैलती है। एनआरकी फैलाने का मतलब ये है कि आप जो है आपने जो गुंडा एलिमेंट है या जो सी ग्रेड का जो एलिमेंट है, जिसका जिसका सोसाइटी से मतलब नहीं है, जिसके सामाजिक रिश्ते नहीं है, जिसका एक दूसरे के आना जाना नहीं है, आपने उसे फ्री हैंड दे दिया है। अब वो कुछ भी करेगा, फिर आपको नहीं सुनेगा, फिर कल आपके घर पे भी आ जाएगा। शुक्ला जी के घर का नक्शा अप्रूवल का या इनका अगर मैं कल अभी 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 कल आरटीआई डाल के पूछ लूँ तो हो सकता है इनके घर के दरवाजे से लेकर नपत अगर एक एक घर में मॉडिफिकेशन अगर हो जाए तो उसमें छह फ्लोर निकल आएंगे। तो ऐसा नहीं होता है, लेकिन यह है कि कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, कानून का शासन होना चाहिए, टूट फूट होनी चाहिए, लेकिन बदले की भावना से अगर राजनीति होगी तो जहां सरकार आपकी है वहां आप कर लीजिए, फिर आपकी सरकार नहीं होगी फिर कल आपके घर के दरवाजे बुलडोजर आ जाएगा, फिर आप चिल्लाते रहिएगा। तो ये तरीके गलत हैं, आप प्रेसिडेंस गलत सेट कर रहे हैं और लोगों को मौका दे रहे हैं। ये हमने तमिलनाडु की पॉलिटिक्स में देखा था कि एक बार जयललिता आती थी तो उन्होंने उठा के करुणानिधि को पैर पकड़ के घिसट दिया, वहीं तो उन्होंने कर लिया। यूपी में ये हुआ बीच में। लेकिन ये सब चीजें जो है अल्टीमेटली डेमोक्रेसी के लिए, सोसाइटी के लिए और सोशल स्ट्रक्चर के लिए खराब है, क्योंकि अगर इंस्टीट्यूशन में लोगों का यकीन नहीं रहेगा, लोग कोर्ट से डरना छोड़ देंगे या पुलिस के इकबाल खत्म हो जाएगा, तो फिर बचेगा क्या? फिर तो गुंडागर्दी आप कर रहे हैं, अगली सरकार आएगी वो भी करेगी, तीसरे करेंगे। फिर आपने एक एनआरकी सेट कर दिया और हमेशा के लिए प्रेसिडेंट सेट कर दिया। और यकीन मानिए जो आप कर रहे हैं, मतलब ये टेम्पलेट है, ये अगले वालों के लिए टेम्पलेट, अगले वाले छोड़ देंगे, वो भी यही करेंगे। आज एमसीडी में आप हैं, कल हो सकता है कल एमसीडी में कोई दूसरा होगा। आज आप यूपी की सत्ता में, कल हो सकता नहीं हो, परसों शुक्ला जी के दरवाजे पे, कल रिजवान मुस्तफा के दरवाजे पे खड़े होगा, परसों मेरे दरवाजे पे आके खड़े कर दीजिए आप। तो ये तो खोना जिनके पास खोने के लिए ज्यादा, उन्हें ज्यादा डरना चाहिए। सोसाइटी में जो निचले तबके हैं उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं है। एनआरकी होगी, उसका घर टूटे कितना है, वो कल फिर जोड़ लेगा, झुग्गी वाला है दूसरी जगह झुग्गी बना लेगा, नहीं बनाएगा चंदा करके लोग 10-20 हजार 50,000 में जमीन खरीदवा देंगे, फिर बन जाएगा। लेकिन जिनके बड़े घर हैं, बड़े कारोबार हैं, बड़े नुकसान हैं, उन्हें लोगों को इन बारे में सोचना चाहिए कि ये मुसीबत जो मैं आज पैदा कर रहा हूँ, ये भस्मासुर कल जब मेरे दरवाजे पे आके खड़ा हुआ तो मेरे बच्चों के सामने या मेरा कैरियर या मेरा ये सब चीजें मेरे लिए ज्यादा नुकसान है।
बिल्कुल।
और जो सोसाइटी में जो सो कॉल्ड इलीट हैं, जो सत्ता में है, जिनके पास इस वक्त बड़े रिसोर्सेज हैं, उनके लिए सोचने की ज्यादा चिंता है। जिनके पास खोने के लिए कुछ नहीं, उनके पास कोई परेशानी नहीं है। आज घर टूट गया, कल बन जाएगा, कितने का 20-10 लाख का घर, 10,000 आदमी चंदा करके हजार हजार रुपए मना खड़ा कर देंगे। लेकिन जिसका 10 करोड़ का घर है उसके लिए चंदा नहीं होने वाला, उसके उसके रिश्तेदार आके खड़े नहीं होंगे। तो ये सब चीजें होती हैं सोसाइटी को, सोसाइटी की तरह जो उसका नेट है, रिश्ते होते हैं, पड़ोसी है, भाईचारा है, ये सब चीजें अल्टीमेटली एक दूसरे के काम आते हैं। अभी 4 दिन पहले की बात है, कोविड काल में लोग लाशें छोड़ छोड़ के खड़े हो गए, पड़ोसी काम आ रहे थे, डेड बॉडीज को शमशान पहुंचा के आए, लोगों के घर में ऑक्सीजन पहुंचा रहे हैं, दवाई पहुंचा रहे हैं, राशन पहुंचा रहे हैं। लोग भूल गए उस टाइम, खून लेते वक्त किसी ने याद नहीं रखा कि मुसलमान का खून है, ये हिंदू का प्लेटलेट है।
आप देखिए ना, जो लोग अस्पतालों में थे, किसी ने मना किया कि मुसलमान से मैं सिलेंडर नहीं लूंगा या मेरे घर में मुसलमान खाना लेके ना आए या हिंदू मेरे घर पे नहीं आएगा। ये सब चीजें खत्म हो जाती है जब जान पे बनाती है, और जब आदमी की अपनी गर्दन फंसती है सब भूल जाता है। अभी ये शुक्ला जी, अभी देखिए ना, अभी जब ऑक्सीजन के इश्यूज चल रहे थे तो बीवी श्रीनिवास की Twitter टाइमलाइन पे मैं देख रहा था, बीजेपी के लीडर्स में बाकायदा टैग करके कि श्रीनिवास जी प्लीज मुझे एक बेड अरेंज करा दीजिए, मुझे ऑक्सीजन अरेंज करा दीजिए।
ऑक्सीजन सिलेंडर चाहिए। <laughs>
तो वहां आप पॉलिटिकल लड़ाई भूल जाएंगे जब आपकी जरूरत आएगी। पॉलिटिकल लड़ाई कब आएगी? जब आपको सोसाइटी में डिवीजन करना है, आपको इलेक्शन जीतना है या आपको एलिनेशन करना है। आपको पता है जब तक एलिनेशन नहीं होगा मेरा पोलराइजेशन नहीं होगा। और अब सोसाइटी इस लेवल पर आ गई तो ये एलिनेशन ना करेंगे, पोलराइजेशन ना करेंगे, तब भी इलेक्शन जीत रहे हैं। और इलेक्शन जीतने के से आगे बढ़ जाना चाहिए। अब नेशन बिल्डिंग की बात करनी चाहिए। अब मुद्दा ये है कि इंडिया की इकोनॉमी का आप ये देखिए, टोटल जीडीपी का कितना डेप्ट है, हर आदमी पे कितना कर्जा। भी हम कोविड से निकले नहीं है ठीक से, अगला लॉकडाउन हमारे सिर पे फिर तैयार है। अभी फिर कोविड के केसेस आने शुरू, हमें फिर इस परेशानी में आएंगे।
जी, फिर कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं।
और अगर कल फिर ये मुसीबत आएगी तो आप ये बताइए कल को कौन पड़ोसी के घर में ऑक्सीजन लेके जाएगा, कौन किसके घर में राशन लेके जाएगा, कौन किसकी लाशें शमशान या कब्रिस्तान पहुंचाएगा। ये तो लड़के हट जाएंगे एक तरफ, हम सोसाइटी में रहते हैं, हमें एक दूसरे के साथ रहना है।
बिल्कुल, दिल्ली में।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.